Hello students, welcome to Jarvis campus. हमने हिस्ट्री के सारे चैप्टर कंप्लीट कर दिए हैं और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ज्योग्राफी सेक्शन। इसका भी फर्स्ट चैप्टर जिसका नाम है रिसोर्स एंड डेवलपमेंट। हमने अर्लियर क्लास में पढ़ चुका है कि रिसोर्स क्या होता है, कि अगर हम कोई भी चीज़ को यूज़ कर रहे हैं बेसिकली जो हमारी नीड्स को फुलफिल कर रही है उस चीज़ को हम रिसोर्स कहते हैं। यानी anything which fulfil humans need is called resource. मतलब फॉर एग्जांपल जैसे मैं आपको पढ़ा पा रहा हूँ तो मैं आपके लिए एक रिसोर्स हूँ। अगर आप किसी जैसे कोई पर्टिकुलर चीज़ है जो आपकी भूख को मिटा रही है तो आपके लिए एक रिसोर्स है कि वो आपका खाना आपकी you know भूख को ख़त्म कर रही है। अगर कोई चीज़ आपको जीने में मदद कर रही है या मान लो आपको गर्मी लग रही है, आपने पंखा चालू कर लिया तो पंखा आपके लिए क्या हो गया, वो आपके लिए रिसोर्स हो गया। तो ऐसी कोई भी चीज़ जो हमारी नीड्स को, ह्यूमन नीड्स को फुलफिल करती है उसे हम रिसोर्स कहते हैं। मगर रिसोर्स की सिर्फ यही डेफिनेशन नहीं है, रिसोर्स की डेफिनेशन थोड़ी और है जिसको हम डिटेल में हमारे इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। इसके अलावा हम देखेंगे कि रिसोर्सेज के डिफरेंट टाइप्स होते हैं, रिन्यूएबल एंड नॉन रिन्यूएबल नहीं, इसके अलावा भी कई सारी टाइप्स होती हैं जिनके बेसिस अलग अलग होते हैं। हम टाइप्स ऑफ रिसोर्सेज पढ़ेंगे। इसके बाद हम ये भी देखेंगे कि चूँकि कि जो लैंड है वो एज ए रिसोर्स कैसे काम करता है। फिर लैंड में हम डिफरेंट you know physiography पढ़ेंगे लैंड की। इसके बाद हम देखेंगे लैंड जो है वो कैसे डिग्रेड हो रहा है और कैसे उसे हम कंजर्व कर सकते हैं। इसके बाद हम सॉइल एज अ रिसोर्स पढ़ेंगे और हम देखेंगे कि कैसे सॉइल हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और उसके डिफरेंट टाइप्स पढ़ेंगे सॉइल के, टाइप्स ऑफ सॉइल्स में, और उनकी कई सारी कंडीशंस के वो कहाँ पाई जाती हैं और उनके यूजेस कौन-कौन सी क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए होते हैं। जैसे लैंड डिग्रेड हो रहा है वैसे सॉइल भी आजकल केमिकल यूजेस की वजह से डिग्रेड हो रही है, यानी ख़राब हो रही है। इसलिए हम सॉइल इरोजन भी पढ़ेंगे और फिर सॉइल को हम कैसे बचा सकते हैं यानी सॉइल कंजर्वेशन भी पढ़ेंगे। तो रिसोर्स एंड डेवलपमेंट में हम सारी रिसोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा हम ये भी देखेंगे कि कैसे इंडिया ने प्लानिंग की है रिसोर्स के लिए, रिसोर्स प्लानिंग में, जिससे जो रिसोर्स है वो काफ़ी ज़्यादा कम वेस्ट हो और काफ़ी ज़्यादा यूटिलाइज कर सके फ्यूचर के लिए। तो ये सारी चीज़ हम हमारे इस रिसोर्स एंड डेवलपमेंट चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर हम ये देखेंगे कि रिसोर्स की एक्चुअल डेफिनेशन क्या होती है और वो किन बेसिस पर डिपेंड करती है। Thank you.